पाकिस्तान में बदलापूर में आपका स्वागत है आप सब के साथ मैं हूँ प्रियंकाराई पाकिस्तान के पूर्व प्रधान मंत्री इमरान खान फिलहाल जमानत पर हैं लेकिन उनके खिलाफ मामलों की फहरिस्त काफी लंबी है इमरान ने पाकिस्तान की आर्मी से सीधे सीधे दो-दो हाथ करने की ठान ली है शहबास सरकार भी इमरान को बख्षने के मूड में नहीं है तो ऐसे में इमरान का क्या होगा पाकिस्तान का इतिहास बताता है कि जिसने आर्मी से बिगाड़ी तो उसके दिन गीने चुने ही रह जाते हैं तो क्या अब आर्मी और वहां की शहबाद सरकार इमरान को चैन से रहने देंगे या उनका भी गेम ओवर कर देंगे तो अब बड़ा सवाल है कि क्या इमरान पाकिस्तान में चैन से रह सकेंगे और अब हम आपको पांच तस्वीरे दिखा रहे हैं जिसमें बात हो रही है इमरान की उन्होंने शहबाद सरकार पर कई आरोप लगाए हैं और पाकिस्तान सरकार उपद्रवियों पर एक्शन की तयारी में है सरकार ने 72 घंटे का अल्टिमेटम दिया है पाकिस्तान PTI पर बैन लगाने जा रही है सरकार पर बरसे इमरान उपद्रवियों पर एक्शन लेने की तयारी और 72 घंटे का अल्टिमेटम जारी कर दिया गया है PTI इमरान की जो पार्टी है उस पर बैन लगाने की तयारी की जारी है PTI निताओं से मारपीट की गए उस दौरान की भी ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं तो पाकिस्तान में बदलापूर एक और जहां इमरान अब पूरी मोड में आ चुके हैं सेना के खिलाफ पंगा लेने के तो वहीं दूसरी ओर शरीफ अब इस शक्कर में है कि PTI पार्टी को बैन कर दिया जाए और इसे लेकर तयारियां भी शुरू कर दिया गई है तो पांच अलग अलग तस्वीरे इस वक्त आप देख पा रहे हैं पाकिस्तान में क्या घटना करम चल रहा है सियासा से जुड़ी बड़ी खबर पाकिस्तान में उपद्रवियों पर एक्शन की तयारी की जारी है 72 घंटे का अल्टिमेटम जारी कर दिया गया है और पीटी आई पर बैन करने की तयारी की जा रही है शहवाज शरीफ सरकार अब पीटी आई बैन की तयारी कर रही है तो एक ओर इमरान खान आरोप लगा रहे हैं कि उन्हें जबरन गिरफतार किया गया है तो पाकिस्तान के कई शहरों में हुई हिंसा के बाद प्रधान मंतरी शहबास शरीफ ने उपद्रियम्यों के खिलाफ कड़ी का रवाई का एलान किया उन्होंने जिन्ना हाउस पर हमला करने वालों को 72 घंटे के अंदर अंदर गिरफतार करने के आदेश दे डाले इस दोरान उन्होंने इमरान खान की पार्टी पर भी निशाना साथा और कहा कि जिन्नोंने भी हिंसा फैलाई है उनके खिलाफ सक्त से सक्त का रवाई की जाएगी शहबास शरीफ गा अधिकारियों को अल्टीमेटा 22 घंटे में हो उपदरव्यों की घरफतारी शहबास ने इमरान समर्थकों को बताया आतंकी पाकिस्तान के कई शहरों में हुई हिंसा के बाद अब बारी कारवाई की है लिहादा शहबास सरकार ने भी इमरान समर्थकों पर कारवाई करने की पूरी तयारी कर ली है और अधिकारियों को भी सकत लहजे में कह दिया है कि कारवाई में किसी भी तरह की कोता ही परदाश्ट नहीं की जाएगी इस सिलसले में शहबाज शरीफ ने लहोर में अधिकारियों के साथ बैठक की इस दोरान उन्होंने जिन्ना हाउस, सैन्ने और नागरिक परतिष्ठानों में तोड़ फोड़ और आगजनी के लिए जिम्मेदार हमलावरों को भातर घंटे के अंदर गिरफतार करने का आदेश दिया मैं आपको टारिट दे रहा हूँ, अगले भातर घंटों में तमाम कल्प्रेट्स, प्लैनर्स, इन्सिगेटर्स और हमलावर के गिरफतार होने चाहिए जिरूर और उनके खिलाफ कानून कमदावक केसिस दर्ज हों इस दोरान शहबास शरीच ने अमरान समर्दकों को आतंकी तक यह डाला और अधिकारियों को साफ साफ शब्दों में कहतिया है कि कारवाई में किसी भी तरहां की लाफरवाही को वो बड़ताश्त नहीं करेंगे अधिके जुमधार बने जिन्होंने मदद की जिन्होंने इस मामले को आपको बढ़काने में पूरा हिस्सा डाला और जो हमला आवर हुए वो चुन चुन कर कोई अगर किसी ने खाना पुरे करने की कोशिच की तो वो नाकाबल बरदाश था वहीं दूसरी तरफ जिन्ना हाउस में हुई तोड़ फोड और आगजनी की जाच का जिम्मा जियाईटी को सौप दिया गया है इसलामबाद हाई कोट ने इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद इमरान खान की पार्टी के समर्थकों ने पाकिस्तान के कई शहरों में हिंसक परदरशन किया था हिंसा के दोरान ही पीटियाई समर्थकों ने कोर कमांड आफिस और जिन्ना हाउस पर भी हमला कर दिया था वहाँ तोड़ फोल और आखजनी भी की गई थी पूरे पाकिस्तान में ये हिंसा तीन दिनों तक चली पेशावर के सडकों पर सरयाम फारिंग हुई इमरान समर्थक और पाकिस्तान रेंजर्स के जवान आमने सामने भी आ गए थे सिर्फ पेशावर ही नहीं कराशी लहौर इसलामबाद खैबर पक्तूर्फवा समेथ कई लाकों में उप द्रव्यों ने उथपात मशाया था इंसा को देखते हुए पाकिस्तान सरकार को भी ये कहना पड़ा था कि इमरान के समर्थक में सडकों पर आतंकी उतराए हैं और पाकिस्तान में एमर्जेंसी लगने की भी खबरे सामने आ रही थी लेकिन हालात संभलते ही उन अटकलों पर विराम लग गया और जैसे ही हालात नियंतरन में आए वैसे ही अब शहबास सरकार ने उपदरवियों के खलाप कड़ी कारवाई की जेतावनी दे डाली और अब ये देखना दिल्चस्पोगा की पाकिस्तान के अधिकाली अपने प्रधन मंतरी के आदेश पर कितना अमल कर पाते हैं और भातर घंटे के अंदर उपदरवियों के खलाप कोई बड़ी कारवाई होगी या फिर पाकिस्तान में एक बार फिर नया बवाल देखने को मिलेगा तो अब सवाल यह है कि क्या कारवाई की जाएगी या फिर एक बार फिर से कुछ नया बवाल अब पाकिस्तान में देखने को मिलेगा क्योंकि पाकिस्तान के सियासत में हर रोस और हर पल कुछ ना कुछ नया हो रहा है शहबाश शरीफ और इमरान खान के बीच तकरार जा रही है और इसी बीच इमरान ने अब जनता से मदद मांग ली है और आंदोलन करने की अपील की गई है इमरान खान ने जनता से मांगी मदद जनता से सम्विधान बचाओ आंदोलन की अपील शहबाश सरकार पर साधा निशाना पाकिस्तान के पूर प्रधान मंतरी इमरान खान की मुसीवतें कम होती नहीं दिख रही है एक तरफ इमरान खुद संकट में खिरे हैं तो दूसरी तरफ उनकी पार्टी पर भी खतरा मंड़ा रहा है पाकिस्तान में उनकी पार्टी पी टी आई पर बैन लगाया जा सकता है इस सब के भीच इमरान ने अब पाकिस्तान की जन्रता से मदब की अपील की है इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान की जन्रता सम्विधान बचाओ आंदोलन करे लोग घरों से बाहर सम्विधान बचाओ के बोड लेकर खड़े हो इमरान खान ने लोगों से एक जुट होकर पर दरशन करने के अपील की है उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की आवाम एक घंटे के लिए सम्विधान बचाओ के बोर्ड लेकर घर के बाहर खड़े हो इमरान खान को भले ही कोट से राहत मिल चुकी है और वो जेल से बाहर भी है लेकिन मुसीबतें उनका पीछा छोड़ती नहीं दिख रही है लहाजा वो खुद को और अपनी पार्टी को बचाने के लिए नई नई प्लानिंग कर रही है तो शेहबास सरकार को भी कोसने से पीछे नहीं हटते इमरान खान ने शेहबास शरीफ पर जूटे केस में फसाने का आरोप लगाया और पाकिस्तान में मचे हाहाकार के लिए भी शेहबास सरकार को जिम्मेदार बताया इसके साथ ही उन्होंने पाकिस्तान रेंजर्स के जवानों पर भी मारपीट का आरोप लगाया है पाकिस्तान में अभी जो हालात बने हुए हैं उससे तो यही लगता है कि Imeran खान को फिर से किसी न किसी बहाने घरफदार किया जा सकता है उनकी हर गतिविदी पर सरकार की पैनी नजर है तो Imeran के समर्थक और कारकरता भी हर हालास से मिपटने के लिए तैयार बैठे हैं सिर्फ पाकिस्तान की सरकार ही नहीं पाकिस्तान की सेना भी इमरान खान के निशाने पर है इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान में ताना शाही के हालात हैं और एक बार फिर से 1971 जैसे हालात बनते दिख रही हैं इमरान खान पाकिस्तान के लोगों से हकीकी आजाती और पाकिस्तान को बचाने के लिए आगे आने के अपील कर रही है तो शहबास सरकार भी इमरान खान के समर्थों के खलाफ कारवाई के लिए तयार है यानि ये साफ है कि पाकिस्तान में इमरान खान और शरीफ के बीच जारी तक्रार जल्द खत्म होती नहीं दिख रही है तो इमरान खान और शरीफ के बीच जो तक्रार जारी है वो जल्द खत्म होती हुई नजर नहीं आ रही है वहीं इमरान खान ने शहबास सरकार पर बदला लेने का रोप लगा दिया है उन्होंने कहा कि पुलिस ने उनके साथ बत्तमीजी की है ये रिपोर्ट देखे अकेली बुश्रा बेगम या एक चीफ जस्टिस एक इमानदार द्यानदार चीफ जस्टिस गभारा नहीं किया ये सारी बातें और दावे पाकिस्तान के पूर प्रधान मंतरी और वहां की सबसे बड़ी पार्टी के नेता इमरान खान के हैं जिनकी गरफतारी के बाद तेन दिन तक पाकिस्तान के कई शहर जलते रहे हालात ऐसे हो गए कि एक तरफ इमरान समर्सक्षर दर शहर बबाल मचा रहे थे जम कर तोड़ फोड़ कर रहे थे तो दूसरी ओर सेना इमरान के करीबियों को गरफतार कर रही थी तावा है कि इमरान खान के घर पर भी सेना ने तोड़ फोड़ की इसी बीच कल इमरान खान ने पाकिस्तान की जनता को संबोधित किया इस दोरान इमरान खान शेहबास सरकार पर जम कर बरसे उन्होंने आरोप लगाया कि हाई कोट से बेल मिलने के बाद भी मुझे गरफतार करने की कुशिश की गई आज पाकिस्तान में नियाए पालिका ही लोगतंतर को बचा रही है पूरे देश को सम्विधान और कानून की सरवचता के लिए स्वातंतर नियाए पालिका के साथ खड़ा होना होगा जिस मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं होता वहीं आज़ादी नहीं होती है अमेरिका में, इंगलन्ड में, यॉरप में, प्राए मुल्क हैं उनको इस मुल्क से ज्यादा अज़ादी है वहाँ उस ज्यादा अज़ाद है क्योंके वह रूल अफ लौव है उनके हकुकी हिफाज़त करते हैं वहाँ के पानीन और उनकी अदलिया वह अज़ाद लोग हैं इसलिए वह बोल रहे हैं इसके साथ ही अमरान खान ने सेना पर उनकी पतनी के साथ घलत घलत वेवार करने का भी आरोप लगाया है और कहा है कि उनके घर पर गेर कानूनी तरीके से हमला किया गया घर का दर्वादा तोड़कर सेना अंदर गुसी जो चीज मिली चोरी की लोगो को मारा जो मिला तोड़ा उस वक्त बुश्रा बेगम घर पर अकेली थी अकेली बुश्रा बेगम या थी हमने पर भी ओरडर नहीं किया घुसा मुझे बहुत था मैं आपको कहूँ कि मुझे कभी भी घुसा आया है कि खातून परदादार अकेली घर में बैठी है और चारों तरफ वाज़ें आ रही है उपर नीचे पुलीस कि वो मार रहे हैं वो चीखें कि वाज़ें आ रही है खिड़की के बार लोगों को मार रहे हैं डंडो से इमरान ने सरकार पर 145 से ज्यादा उन पर फरदी केस लगाने का आरोप लगाया है इमरान ने पूरे मामले की निश्पक्ष जांच कराने की भी मांग की है उन्होंने कहा है कि सरकारी इमारतों को जलाने के मामले की जांच हो जिन लोगों को भी गोली मारी गई चीफ जस्टिस इसकी जाश कराएं हमारे 3500 से ज्यादा नेताओं को जेल में डाल दिया किया हमारी पार्टी के कारेकरताओं को अभी भी गरफदार किया चा रहा है एक चीफ जस्टिस है कि मानदार द्यानदार चीफ जस्टिस तो उसने उसको गवारा नहीं किया हमला किया सुप्रीम कोर्ट के उपर और डंडों से चीफ जस्टिस को यानि कभी ऐसी दुनिया की जुमूरियत में ऐसा मनाजर नहीं हुए कि डंडों मार के उस चीफ जस्टिस को और ड्रा गए उसको बगाया इन सब के बीच भले ही इमरान खान जेल से रिहा हो गए हो लेकिन वहां के हालात सही नजर नहीं आ रही है एक तरफ सरकार उन्हें भी किसी दूसरे मामले में जेल भीजने की कोशिश में चुटी है वहीं दावा है कि पाकिस्तान में कभी भी मार्शल लगाया जा सकता है तो पाकिस्तान में सिती ठीक नहीं है कहा जा रहा है कि वहां पर कभी भी मार्शल लगाया जा सकता है पाकिस्तान के हालात बत से बत्तर ही होते जा रहे हैं ये खास रिपोर्ट देखे इन्होंने मुझे यहां किटनेप किया हुआ है, जबरदस्ती रखा हुआ है बहुत मुल्क आला थरा बोर है गरीब आदमी ने क्या घुजारा करना है, जी पिट्रॉल महिंगा हो गया गरीबों को कोई ऐसा रुजगार का मौका दें, ताके गरीब तो ना अपनी इस चक्ती में पीसा जाए जो बंदूक उटा के आज कड़ा है, अगर उसको रिलीफ मिलेगा, तो ये मुल्क सिर्फ जलेगा और कुछ मजबून है ये नए पाकिस्तान का उस पाकिस्तान का जहां सियासी साजिशों के दर्या में आफाम का हक दुबोया जा रहा है, उसे लूटा, खसूटा जा रहा है अदालत से रिहाई और सरकार की पिटाई के बाद इमरान अपने घर पहुँचे, तो कोहरा इमरान जेल गए तो कोहरा, नवाज शरीफ लंडन भागे तो कोहरा, शाबाज शरीफ प्रधान मंत्री बने तो कोहरा पाकिस्तान इस कोहराम के कारण एमर्जेंसी में जी रहा है अगोशित एमर्जेंसी है, जिसमें सिर्फ आवाम मारी जा रही है सरकार मस्थ है, विपक्ष मस्थ है, आर्मी मस्थ है सबकी रोठियां कोहराम के चूले पर फॉस्ट क्लास फूल कर निकल रही है इमरान लौट आये हैं, फासी से फिलहाल बच गये हैं, सुकून है लेकिन दिल में देशत अब भी तासा है सुबान पर अब भी आर्मी को एक्सपोज करने का इराता है देश को श्री लंका की तरह चलने के लिए छोड़ देने का इराता है I've warned about this several times before that look, as long as we do political rallies, they are all within the constitution, they are peaceful I said don't push it to a stage where mobs turn out on the streets like in Sri Lanka रोथी के टुकडे, बेरोजगारी के टुकडे, महंगाई के टुकडे और अराज़क्ता के टुकडे पाकिस्तान इतने टुकडों में बढ़ चुका है, विखर चुका है कि समेटने में सधियां कम पढ़ जाएं ओदाहरण देखिए तब बॉनिंग पाकिस्तान इस्लामाबाद जल रहा है कराची जल रहा है बेशावर जल रहा है लाहोर जल रहा है क्वेटा जल रहा है आदमी दर्जन के हिसाब से कतल किये गए कितने तो अभी अस्पताल में उम्र भर ना भूलने वाले दर्द के साथ विस्ता तरलिटे हैं इसमें पुलिस वाले भी है, पबलिक भी है, सौ घंटे तक पाकिस्तान की चूले हिलती रही, पूरा मुल्क, घुस्से, नफ्रत और स्वार्थ में स्वाहा होता रहा सरकार को अदालत पर भरुसा नहीं अदालत को सरकार पर भरुसा नहीं इमरान को आर्मी पर भरुसा नहीं आर्मी को आवाम पर भरुसा नहीं सब एक दूसरे के कटर दुश्मन बने बैठे जिसे जहां मौका मिलता है आग लगाने में देर नहीं करते किसी को नहीं मतलब देश से, कानून से, आवाम से ये जानना बहुत जरूरी है कि पाकिस्तान में आज की तारीक में कहीं सननाता है तो इसका मतलब आगे अभी यहां और खून खराबा होना है ये शान्ती है उससे पहले की कोहराम से पहले की शान्ती इमरान खान को सिर्फ 15 माई तक गिरफ़तार नहीं करने पर रोक लगी है अदालत ने सिर्फ 2 हफ़ते के लिए ही जमानत दी है इमरान खान के खिलाफ 90 केस दर्ज है लिहाजा आशंका के बादल जटे नहीं है कि इमरान दोबारा गिरफ़तार नहीं होंगे इमरान को रिहा करेगी तो दूसरे केस में सरकार धर्दबोचेगी 9 माई को जिस तरह से इमरान को धगिया कर जेल में बंद करने के बाद देश में उत्पात हुआ अगजनी होए इमरान उसका हवाला देकर आर्मी को, सरकार को अपनी ओर बढ़ने से रोकने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन मौलाना फजलोर रह्मान जैसे सरकार में शामिल सियासत डान इमरान को ऐसे हाथ से नहीं जाने देंगे जाहिर है मौलाना और एमरान की लडाई, आर्मी और अधालत की लडाई, सरकार और विपक्ष की लडाई के बीच पाकिस्तान फिर आग के हवाले होगा एक देश ऐसा भी, देश कंगाल है, उदाहरन देखिए ब्लूमबॉक की रिपोच के मुताबिक पाकिस्तान में राजस्व घाटा तीन दशकों में सबसे उपर पहुँच गया है ये देश की जीडीपी के 8.9 प्रतिशत हो गया पाकिस्तान को अंतराश्टिय मुद्रकोश यानी आईमेप से कर्थ चाहिए तो उसे अपना राजस्व घाटा थतकाल कम करना होगा वरना लोन रुक जाएगा अभी तो पाकिस्तान के वित्तमंत्री दावा कर रहे हैं कि सरकार ने 3.7 अरब लोन मई और जून में चुकाने जा रही है चीन से भी 2.4 अरब डॉलर का कर्स मिलने जा रहा है लेकिन ये डावे उस देश में किये जाते हैं जहां कोई भविश्य देखता हो पाकिस्तान में आज की हालत यह है कि कबरस्तानों में थक्तियां लचकी है कि कबर खुदवाने का पैसा ना हो तो इस नंबर पर संपर्क करें कफन का पैसा ना हो तो फला नंबर पर संपर करें, अंदर से बिलकुल खोखला हो चुका है पाकिस्तान, श्री लंका बनने में बस थोड़ी देर हो रही है, छेंगारी जल रही शोला कभी भी बरस सकती है तो फिलाल पाकिस्तान में शांती है, लेकिन कहा जा रहा है कि कुछी समय में यहाँ पर बड़ा भूचाल भी आ सकता है इस खास पेशकश में फिलाल इतना ही, मुझे दीजे जाज़त, नमस्कार